गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आज हम अपनी जो हिंदी ऑनलाइन क्लास है जिसमें कक्षा आठ है उसका चैप्टर हम है फोर्थ चैप्टर पढ़ रहे थे टैगोर की कलम से। तो हमने इस चैप्टर को हाफ रीडिंग कर लिया था, इसके शब्दार्थों के बारे में जानकारी प्राप्त की थी। और स्टूडेंट आज हम उसी हाफ चैप्टर को कंप्लीट करेंगे जिसमें हमें सबसे पहले हमने रविंद्रनाथ टैगोर के बारे में पढ़ा था कि जब रविंद्रनाथ टैगोर थे बचपन की अपनी यादों को लिख रहे थे, कुछ बातें उनको याद थी जो उनको क्या है अब ये कह सोचने पे मजबूर कर रही थी कि भाई बचपन में जो बच्चे होते हैं वो कैसे होते हैं, जिनको जैसा बताया जाता है वो उन्हीं बातों पर विश्वास कर लेते हैं। जैसा रविंद्रनाथ के टैगोर के जो बहन के बच्चे थे वो उनको रेलगाड़ी के बारे में बता रहे थे कि रेलगाड़ी में कभी मत बैठना, स्कूल कभी मत जा, सॉरी रेलगाड़ी तो क्या हुआ है कि हमें इधर उधर फेंकती हुई जाती है, शांति निकेतन कभी मत जाना। तो स्टूडेंट उन्होंने जब खुद जाके शांति निकेतन में देखा तो उन्हें बहुत आनंद आया था। इसमें वो रेलगाड़ी में भी बैठे तब उनको ये महसूस हुआ कि रेलगाड़ी कोई इधर उधर फेंकते हुए नहीं जाती, बल्कि रेलगाड़ी तो एक आरामदायक साधन है जो हमें एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचाता है। तो वो हमने चैप्टर पढ़ा था। वो क्या है बचपन में स्कूल के लिए जिद करते थे, लेकिन उनको मास्टर जी क्या कहते थे, अब तो तुम जाने के लिए रो रहे हो, फिर न जाने के लिए रोओगे। तो वो क्या समझते थे कि इसका मतलब क्या होता है, तो वह उस टाइम में जानते नहीं थे, लेकिन बड़े हुए तब उनको इन चीज सब चीज़ों के बारे में ज्ञान प्राप्त हुआ। तो हमने वो जो चैप्टर पढ़ा था वो हमारा कहाँ तक हुआ था, जिसमें पैराग्राफ हमारा चल रहा था कि स्कूल से अरुचि होने के बावजूद मेरी पढ़ाई बराबर चलती रही थी। उनके स्कूल जाने का मन नहीं हो रहा था तो भी उनकी पढ़ाई चल रही थी। घर पे ही कौन सी, घर पर ही वे भाषा, गणित जो हमारी लैंग्वेज होती है हिंदी इंग्लिश है उसके बारे में, या जो उनकी बांग्ला लैंग्वेज थी रविंद्रनाथ टैगोर ने सीखी थी तो उनके बारे में ज्ञान प्राप्त करते थे। गणित है, विज्ञान है, चित्रकला, संगीत आदि सिखाए जाते। शरीर को स्वस्थ बनाने के लिए भी जोर दिया जाता था। कभी शरीर को और मस्तिष्क को स्वस्थ रखने के लिए हमें क्या करना चाहिए, हमें कौन सी एक्सरसाइज करनी चाहिए, कैसे अपने दिमाग को स्वस्थ रखना चाहिए। घर में संगीत के स्वर गूंजते रहते थे और तरह तरह के लोग आते घर आते रहते थे। कोई भालू नचाता, कोई सांप या खेल का खेल दिखलाता था, कोई नाटक दिखाता, कोई बाजीगरी दिखाता था। यह सब देखकर हमें बहुत मजा आता। हम प्राचीन धर्मों, परंपराओं, आदर्शों, रीति रिवाजों का आदर हमें प्राचीन धर्मों, परंपराओं, आदर्शों व रीति रिवाजों का आदर करना सिखाया जाता था। मुझे रामायण और महाभारत से भी तो लगाव हो ही चुका था। अब प्राचीन बांग्ला पुस्तकों को पढ़ने की रुचि जागी। वे किताबें सोने वाले कमरे में अलमारियों में बंद रहती थी। उन्हें निकालने के लिए कभी-कभी चाची की साड़ी के छोर से बंधे चाबी के गुच्छे को चुराना भी पड़ता था। जब पिताजी यात्रा पर बाहर गए होते, मैं चुपचाप उनके कमरे में घुस जाता, उनकी कुर्सी पर बैठकर उनकी किताब कोई किताब पढ़ने लगता था। तो उनको क्या है, किताबों को पढ़ने में भी रुचि थी। जब उनके पिता बाहर जाते थे तभी वो क्या करते थे, उन किताबों को पढ़ते थे, अन्यथा उस लाइब्रेरी में क्या है, उनके पिता ही पढ़ते रहते थे। जब मैं बारह वर्ष का था, मेरा उपनयन संस्कार किया गया था। उपनयन संस्कार का मतलब क्या होता है स्टूडेंट, आपने जैसे है पाँच वर्ष के बाद में जो बच्चों का नामकरण होता है उनको संस्कार दिए जाते हैं और उसके बारे में बताया गया है। केसरिया कपड़े पहनकर और सिर मुंडवाकर कमरे में गायत्री का जाप करने पर मुझे बहुत मज़ा आया। मैं सिर्फ इस बात से परेशान था कि मुंडे सिर से स्कूल कैसे जा पाऊँगा। इन्हें जो बाल मेरे उतार दिए गए थे, सर मुंडवा दिया गया था, तो वैसे उनको गायत्री मंत्र करने में, गायत्री का जाप करने में तो बहुत मज़ा आया, लेकिन एक टेंशन थी कि मैं इस मुंडे सिर मुंडे हुए में स्कूल कैसे जाऊंगा। लेकिन इसकी नौबत ही नहीं आई। उत्सव समाप्त होने पर पिताजी ने मुझे बुलाया और पूछा, तुम कुछ महीनों के लिए मेरे साथ यात्रा पर जाना पसंद करोगे? घर से निकलकर यात्रा पर जाने से मुझे बहुत खुशी हो रही थी। मैं पिताजी के साथ पहले शांति निकेतन गया। पिताजी के नज़दीक आने का यह पहला मौका था। क्यों? क्योंकि पहले तो क्या है, उन्होंने बताया था कि मैं बचपन में कहाँ था, मैं नौकरों की पास ही रहता था। कभी-कभी जब बीमार होते थे या बहुत दिन हो जाते थे तब पिताजी के दर्शन होते थे, और माताजी तो शाम को मिलती थी। ओनली नौकर ही और आया लोग ही थे, वही उन बच्चों की देखभाल करते थे, धनी परिवार के लोगों के। तो ये बताया गया है कि मुझे छोटे घर से निकलकर यात्रा करने में मुझे बहुत खुशी हो रही थी। मैं पिताजी के साथ पहले शांति निकेतन गया। पिताजी के नज़दीक आने का यह पहला मौका था। पिताजी मुझे छोटे मोटे काम करने को कहते, मैं उनकी घड़ी में चाबी देता, उनके खुदरे पैसों को संभालता। खुदरे पैसे यानी जो चिल्लर होते थे उनको संभालता था, भिखारियों को भीख देता। वही मुझे यह पता चला चल गया कि कविताएं लिखने के लिए शांति निकेतन से बेहतर कोई जगह नहीं है। और उनको कविताएं लिखने का शौक था और उनको लिखने की जगह भी मिल गई जहाँ शांति से क्या है, व्यक्ति अपने मन के भाव और विचारों को कविताओं में व्यक्त कर सकता है। मैं बगीचे में के नारियल के पेड़ के नीचे ज़मीन पर बैठ जाता, सामने अपने पैर फैला देता और लिखने लगता।
मेरी नीली नोटबुक फट गई थी। अब मेरे पास पक्की जिल्द वाली नो, नो, नई नोटबुक आ गई थी, यानी जिल्द वाली यानी मोटे कवर की नोटबुक आ गई थी। कुछ दिनों के बाद हम अमृतसर गए। वहाँ एक महीना ठहरे। पिताजी मुझे अंग्रेजी, बांग्ला, व्याकरण, संस्कृत और खगोल विज्ञान पढ़ाते। वे सादा खाना खाते, जो मुझे भी अच्छा लगता था। इस यात्रा में पिताजी का कोई का दूसरा ही रूप देखने को मिला, जबकि अपने जन्म स्थान जोड़ासांको में हम लोग उनसे डरते थे। घर लौटकर मैं अपनी यात्रा के किस्से सबको सुनाया करता। माँ को मुझ पर बड़ा गर्व होता। घर में भाई ज्योतिरिंद्र और भाभी कादम्बरी मुझे कविता से जुड़ने में मदद करते। माँ की मृत्यु के बाद बड़ी बहन सौदामिनी मेरा ध्यान रखने लगी। नाटक और संगीत के अलावा ज्योतिरिंद्र जी ज्योतिरिंद्र की रुचि घुड़सवारी और तैराकी में भी थी। वह मुझे घुड़सवारी और तैराकी सिखाते। एक बार वह मेरे लिए किराए का टट्टू ले आए, यानी जो छोटे कद का घोड़ा होता है वो ले आए। मैं उस पर चढ़कर देहात की ओर निकल गया। देहात यानी जो ग्रामीण क्षेत्र थे वहाँ पे निकल गया। मैं उससे उस पर से सिर्फ इसलिए नहीं गिरा क्योंकि ज्योति दादा को भरोसा था कि मैं नहीं गिरूंगा। ज्योतिरिंद्र दादा नाटक लिखा करते थे। नाटक के लिए गीत मुझसे लिखवाते। नाटक के बीच में जब वे गीत गाया गाए जाते तो सबको आश्चर्य होता कि एक कम उम्र के लड़के ने यह गीत लिखा है। वो क्या है, उनको गीत और कविताएं लिखने का शौक था। और उनके जो बड़े भाई थे ज्योतिंद्र, वो क्या करते थे, नाटक करते थे। और नाटक में जो गीत होते थे वो कौन लिखते थे, रविंद्रनाथ ही लिखते थे। मैं सोलह साल का हो गया था। मेरे भाई बहन मेरे भविष्य को लेकर चिंता करने लगे। भाई सत्येंद्र नाथ ने सुझाव दिया कि मुझे इंग्लैंड भेज दिया जाए। मुझे वहाँ मैट्रिकुलेशन की परीक्षा पास कर कानून की पढ़ाई करनी चाहिए थी। इससे पहले चुस्त और आधुनिक बनने के ख्याल से मुझे अहमदाबाद में सत्येंद्र दादा के पास रहना पड़ा। अहमदाबाद और मुंबई में छः महीने रहने के बाद मेरे इंग्लैंड रवाना होने का वक्त आ गया। 20 सितंबर 1878 को की शाम पाँच बजे मैं पूना नाम के समुद्री पूना नाम के समुद्री जहाज से मुंबई से इंग्लैंड के लिए रवाना हुआ। डेक की रेलिंग के पास, डेक यानी क्या होता है इसमें जो जहाज पे चढ़ने का और उतरने का जो घाट होता है उसको कहा गया था। डेक की रेलिंग के पास मैं अकेला खड़ा, मैं जेटी और जहाज के बीच का बढ़ता हुआ अंतर देखता रहा। अचानक मुझे उदासी ने घेर लिया। मैं अपने पीछे भारत का किनारा ही नहीं, अपने बचपन को छोड़ जा रहा था। मैं फ़ौरन डेस्क से हट गया और अपने केबिन में जाकर लेट गया। तो स्टूडेंट आपको ये बताया गया रविंद्रनाथ जी ने अपने बचपन के पल लिखकर बताए थे हमें कि बचपन तो बचपन ही होता है स्टूडेंट है। बचपन की जो मौज मस्ती होती है, जो यादें होती है, वो हर व्यक्ति को याद रहती है। वो अभी भी स्मरण करता रहता है कि मैं हम बचपन में कैसी मौज, कैसे खेलते थे, कैसे स्कूल के लिए बहाने करते थे, कैसे पढ़ने जाते थे, कैसे दोस्तों के साथ में खेलते थे। तो बचपन की यादें तो बहुत ही अनोखी होती है, हर व्यक्ति अपने बचपन को याद करता रहता है। तो ऐसे ही रविंद्रनाथ जी ने अपने बचपन की यादें बताई है। अब हम इसके है स्टूडेंट है क्वेश्चन आंसर आपको दे रखे हैं, मौखिक क्वेश्चन आंसर है। मौखिक क्वेश्चन आंसर में सबसे पहला आपका दे रखा है स्टूडेंट, पहले हम एमसीक्यू क्वेश्चंस दे रखे हैं, बहुविकल्पीय प्रश्न है, सही उत्तर पे सही का निशान लगाना है। लेखक के नौकर का क्या नाम था? क्या नाम था? ब्रजेश्वर नाम था। सेकंड क्वेश्चन है, सत्य किसे मौत का फंदा बताता था? रेलगाड़ी को, बस को, जीप को या कार को? किसको बताता था? रेलगाड़ी को। शुरू शुरू में लेखक को कहाँ जाने का बहुत मन करता था? मंदिर, स्कूल, लाइब्रेरी या पार्क? कहाँ जाने का? स्कूल जाने का मन करता था, क्योंकि उनके जो बड़े भाई बहन हैं वो जाते थे तो उनका मन भी करता था मैं भी स्कूल जाऊं। उसके बाद में आपको दे रखा है स्टूडेंट है मौखिक प्रश्न उत्तर दे रखे हैं। सबसे पहला क्वेश्चन दे रखा है, लेखक बचपन में कहाँ रहता था? तो हम क्वेश्चन आंसर को करेंगे। सेकंड क्वेश्चन आपको दे रखा है स्टूडेंट, लेखक पेट दर्द का बहाना कब करता था?
क्वेश्चन थर्ड आपको दे रखा है स्टूडेंट, लेखक प्रथम बार किससे शांति निकेतन गए? लेखक प्रथम बार किससे शांति निकेतन गया? आंसर है नेक्स्ट क्वेश्चन है, कविता लिखने के लिए लेखक अपनी जेब में क्या रखता था?
क्वेश्चन फिफ्थ आपको दे रखा है, किसे लेखक पर बहुत गर्व था? यस स्टूडेंट, ये हमारे मौखिक क्वेश्चन आंसर कंप्लीट हो चुके हैं। तो हमने इस पाठ के बारे में, रविंद्रनाथ के बारे में जानकारी प्राप्त की है कि रविंद्रनाथ का बचपन कैसा था और उन्होंने किस तरह अपने जीवन का सफ़र तय किया था। इन क्वेश्चन आंसर को आपको नोटबुक में लिखना है और इनको लर्निंग भी करना है। Thank you.